सब्सक्राइब करें Sanskar TV को और हमारे वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को दबाना न भूलें।
मां के गर्भ से जब बालक बाहर आता है तो इस संसार के अंदर आते ही वो रोना स्टार्ट कर देता है। बालक से जो मां का संबंध था नौ महीने का, वहां से टूट रहा है, जो आंतरिक गर्भ का जो संबंध था। और उसके बाद मां उस बालक को बाह्य रूप में संबंध जोड़ देती है। कहने का मूल तात्पर्य यह है कि शिष्य गुरु के साथ रहे या नहीं रहे वो उचित नहीं है। जैसे मां गर्भ के अंदर बालक को नौ नौ महीने तक रखती है, उसी प्रकार अगर बालक गुरु के आश्रम में जाकर के गुरु के सानिध्य में गुरु के उपदेश से गुरु कहे वो करे, गुरु करे वो नहीं करे। मां जैसा कुछ करती है ऐसे बालक कुछ घर में नहीं करता। मां जैसा खाना खाती हो, मां वो घर से अंदर बालक ये नहीं कहता कि मुझे ये खाना दो, वो अपने आप में वहां मिल जाता है। मगर जैसे घर से बाहर आ जाता है, माया से उस बालक धीरे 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 जब बड़ा होता है तो उनके पास दो शब्द आ जाते हैं, ये मेरा है और ये तेरा है। शास्त्र ये कहता है जहां मेरा मेरा हो जाता है वहां महाभारत हो जाता है, और जहां तेरा तेरा हो जाता है वहां रामायण खड़ी हो जाती है। महाभारत में द्रौपदी ने सब मेरा मेरा ही कहा और वहां इतना बड़ा महाभारत बन गया। रामायण में सीता मैया ने त्याग की वृत्ति दी, चलो ये चाहिए ले जा, ये इसका है ले जाओ। द्रौपदी अगर महाभारत में मेरा मेरा नहीं करती तो महाभारत नहीं बनता। रामायण में सीता मैया तेरा तेरा नहीं करती तो रामायण नहीं बनता।
Sanskar, Sanskar. Sanskar, the channel of India, हमारी संस्कृति, हमारी विरासत।